प्राचीन काल में भी हमने अपने लोगों के साथ वैवार अच्छा नहीं रखा है किसी को शूद्र बना दिया, किसी को अच्छूद बना दिया सोसाइटी में यूनिटी और हार्मनी नहीं रही इसी कारण हम गुलाम बनें और आज भी हमारा वैवार अपने से नीचे लोगों की तरफ अच्छा नहीं है नीरज की एक कविता है, वो कहते हैं आदमी को आदमी बनाने के लिए छोटी सी एक प्रेम कहानी चाहिए कागज पर लिखने वाली रौस्ता ही नहीं आखों में थोड़ा सा पानी चाहिए वो आखों में पानी का मतलब है दया अपने से पिछडे लोगों की तरफ एक दया भाव जरूरी है तभी देश में यूनिटी आएगी तभी राष्ट स्ट्रॉंग बनेगा सशक्त बनेगा जै हिंद